साथियों नमस्कार। मैं प्रोफेसर Sudhanshu Tripathi समाज विज्ञान विद्या शाखा में राजनीति विज्ञान के आचार्य के रूप में कार्य कर रहा हूँ। आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से देश के कोने-कोने में, देश और प्रदेश के कोने-कोने में सभी छात्रों को, सभी शिक्षार्थियों को शिक्षा मुहैया करा रहा है और उसके इस प्रयास के फलस्वरूप एक जन जागृति देखी जा रही है और छात्रों की बढ़ती हुई संख्या, उनके द्वारा पाठ्यक्रमों की बढ़ती हुई मांग से ये स्पष्ट हो रहा है कि यह विश्वविद्यालय अब प्रगति के पथ पर निरंतर अग्रसर है। इसी क्रम में आज मैं राजनीति विज्ञान के अंतर्गत एक प्रमुख अवधारणा सुशासन, गुड गवर्नेंस पर अपने विचार आपके सम्मुख रखना चाहूँगा। साथियों, आप जानते हैं कि विगत तीन या चार दशकों से सुशासन पर देश में, विदेश में, लगभग सभी देशों में काफ़ी चर्चा परिचर्चा हो रही है, सेमिनार गोष्ठियाँ आदि चल रही हैं। तो एक प्रश्न उठता है कि एकाएक इस विषय पर विचार करने की, इस पर चिंतन करने की आवश्यकता क्यों आन पड़ी है? तो इसलिए इस पर मैं क्रम से चलना चाहूँगा। पहले तो इस शब्द की उत्पत्ति और इसके अर्थ को, और उसके बाद इस संकल्पना के विकास पर चर्चा करते हुए इसकी परिभाषा आदि पर और आगे विश्लेषण मैं आपके सामने रखूँगा। गवर्नेंस यानी कि शासन शब्द मूलतः यूनानी भाषा के कुबरनाव, K U B E R N A O, कुबरनाव शब्द से उद्भूत है, जिसका अर्थ स्टीयरिंग होता है, अर्थात संचालित करना, चलाना। अर्थात शासन पूरे समाज को चलाता है, मार्ग प्रशस्त करता है, दिशा दिखलाता है। इसलिए शासन का हर तरह से गुण संपन्न होना, किसी भी दाग धब्बे या कलंक से मुक्त होना ये अत्यंत आवश्यक है। और इस रूप में शासन के आदर्श रूपों की चर्चा हमारे देश में, विदेशों में आदिकाल से होती आई है और ये चर्चा चल रही है। इधर द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब उपनिवेशवाद समाप्त हुआ, इसके फलस्वरूप एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका, जिसे कि सामूहिक रूप से तृतीय विश्व का नाम दिया जाता है, इन देशों में उपनिवेशवाद के खत्म होने के साथ ये सभी देश स्वतंत्र राष्ट्र राज्य के रूप में विश्व के मानचित्र पर आए। चूँकि इनको लंबे समय तक सदियों सदियों की गुलामी, औपनिवेशिक गुलामी और उससे उत्पन्न अनेक समस्याओं से गुजरना पड़ा था, तो इनकी राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, यहाँ तक कि सांस्कृतिक व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई थी। अब इनके सामने यह समस्या थी कि कैसे ये नए सिरे से अपना पुनर्निर्माण करें। इस दिशा में इन्होंने तो स्वयं प्रयास किया ही, साथ ही साथ पश्चिमी विकसित देशों के विद्वानों ने भी इस पर ध्यान देना आवश्यक समझा और इस क्रम में कुछ नए नए सिद्धांत आए, जिसमें कि राजनीतिक आधुनिकीकरण की अवधारणा 1950 में आई, जिसका उद्देश्य था कि राजनीतिक व्यवस्थाओं में, विशेषकर तृतीय विश्व के देशों की राजनीतिक व्यवस्थाओं में आधुनिक लोकतांत्रिक मूल्य कहाँ तक उपस्थित हैं, अर्थात स्वतंत्रता, समानता, न्याय, विधि का शासन, लोकतंत्र कहाँ तक इसमें उपस्थित है और चूँकि नहीं था इसलिए इनको कैसे स्थापित किया जाए। इस तरह से शैक्षणिक गतिविधि आगे बढ़ी। आगे चल के 1960 में राजनीतिक विकास की अवधारणा प्रतिपादित हुई, जिसमें राजनीतिक व्यवस्थाओं की क्षमता को देखना मुख्य उद्देश्य था। इसी के साथ साथ कैसे राजनीतिक व्यवस्था में जन सहभागिता बढ़ाई जाए, इस पर भी ध्यान दिया गया और इस तरह से वैचारिक मंथन शुरू हुआ। इसका ये अर्थ नहीं है कि सुशासन पर पहले कभी चर्चा नहीं हुई थी, वो सब चर्चाएं चल रही थी, आदिकाल से होती रही हैं। हमारे देश में रामचरितमानस, महाभारत, कौटिल्य का अर्थशास्त्र आदि ऐसे ग्रंथ हैं जिसमें सुशासन की सारी बातें, सुशासन के सारे लक्षण उसमें स्वाभाविक रूप से विद्यमान हैं। लेकिन इस द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो तृतीय विश्व के देशों के साथ साथ पश्चिमी देशों के भी विद्वान, वहाँ के नेतागण, शासकगण और सभी चिंतन करने वाले सुधीजन यह प्रयास कर रहे थे कि कैसे राजनीतिक व्यवस्था के साथ जनता के हितों को मिलाया जाए या उनका किस तरह से मेल किया जाए कि न तो राजनीतिक व्यवस्था कमज़ोर होने पाए और न ही जनता की स्वतंत्रता और उनके अधिकारों पर कोई आँच आवे। अर्थात इसके लिए जन सहमति बनाना, राष्ट्रीय मुद्दों पर जन सहमति बनाना, यह एक प्रमुख प्रयास था। इस दिशा में पश्चिमी देश यद्यपि आगे हो चुके थे, तथापि तृतीय विश्व के देश इस दिशा में कार्य कर रहे थे। यद्यपि उनके सामने बड़ी चुनौतियाँ थीं, लेकिन फिर भी वो प्रयत्नशील थे। अर्थात प्रशासनिक संस्कृति के पुराने प्रतिमानों को बदलकर अधुनातन संस्कृति और विकासोन्मुख शासकीय वातावरण के विचारों से प्रभावित होकर यह संकल्पना धीरे धीरे आगे बढ़ी। इसी के साथ आगे चलकर जब विश्व बैंक ने भी इस दिशा में प्रयास शुरू किया और नब्बे के दशक तक आते आते वैश्वीकरण तथा नव उदारीकरण की विचारधाराओं से प्रभावित होकर विश्व बैंक ने उन्नीस सौ बयानबे में राजनीतिक व्यवस्था के मूल्यांकन के लिए सुशासन की अवधारणा का प्रतिपादन किया और यह स्पष्ट किया कि सुशासन का मुख्य उद्देश्य ऐसी धारणा का प्रतिपादन करना है जो सरकार के कार्यों का मूल्यांकन उनके द्वारा किए गए कार्यों की गुणवत्ता के आधार पर करे। और इस प्रकार से विश्व बैंक ने एक परिभाषा भी दी कि सुशासन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई सरकार सामाजिक एवं आर्थिक संसाधनों के लिए शक्ति का प्रयोग करती है। अर्थात सुशासन के अंतर्गत यह देखा जाता है कि राजनीतिक सत्ता द्वारा किस प्रकार के निर्णय लिए जाते हैं और उनका क्रियान्वयन कहाँ तक प्रभावी होता है। चूँकि पश्चिमी देशों में आधुनिकीकरण यानी कि जनजागृति और सुधारवाद पहले आया था, आप जानते हैं कि तेरहवीं शताब्दी में इटली में पुनर्जागरण आया, सुधारवाद आया, उसके बाद सत्रहवीं शताब्दी में, अठारहवीं शताब्दी में फिर इंग्लैंड में आया। इसकी वजह से पश्चिमी देश विकास के क्रम में तृतीय विश्व के देशों की तुलना में काफ़ी आगे बढ़ गए थे। यद्यपि तृतीय विश्व के देश संपन्न थे, अपनी स्थानीय मजबूत व्यवस्था भी थी, लेकिन औपनिवेशिक गुलामी के चलते उनका इस प्रकार से शोषण हुआ, इस प्रकार से दोहन हुआ कि जब साम्राज्यवाद खत्म हुआ, उस समय उनकी स्थिति एक ऐसे देश के रूप में थी जो कि बिल्कुल विपन्न था। उसके पास न तो संपत्ति थी, न तो संसाधन थे, न तो जनता में कोई वैचारिक एकमतता थी, न ही कोई सबल नेतृत्व था। ऐसी दशा में उनके सामने राष्ट्रीय पुनर्निर्माण की एक बहुत बड़ी चुनौती थी। तो ऐसे अनसेटल्ड वातावरण में जब लोकतंत्र यहाँ पर स्थापित किया गया, चूँकि लोकतंत्र का दौर ही था और आज भी धीरे धीरे लगातार बढ़ ही रहा है, तो उस लोकतंत्र के दौर में दुर्भाग्यवश नेताओं के साथ अयोग्य किस्म के लोग शासन में शामिल हुए और उन्होंने सत्ता का और जनधन का खूब दुरुपयोग किया। नतीजा ये हुआ कि तृतीय विश्व के सभी देशों में, लगभग सभी देशों में प्रजातंत्र तो यद्यपि है, लेकिन उनकी अर्थव्यवस्था और सामाजिक समरसता भली भांति स्थापित नहीं हो पा रही है, क्योंकि समाज में सिस्टम जो है अभी भी फ्यूडल मोनार्किक रूप में कार्य कर रहा है। आर्थिक असमानताएं इतनी ज़्यादा हैं कि अमीर और गरीब, छोटे बड़े का भेद भाव अभी भी बहुत ज़्यादा है। ऐसी दशा में इन सभी देशों को पश्चिमी देशों के समकक्ष ले आना और उनके समान विकसित बनाना और उन्हीं के जैसा राजनीतिक मुद्दों पर, राष्ट्रीय मुद्दों पर जनसहमति निर्मित करना, ये इन देशों की एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो इस दिशा में जब विश्व बैंक ने इस अवधारणा पर प्रकाश डाला तो एकाएक तेज़ी से गति आई और सभी देशों पर इस पर चर्चा शुरू हो गई। इसको अर्थात शासन में क्या मापदंड होना चाहिए, इसको एक प्रमुख विद्वान डेविड ऑसबॉर्न तथा टेड गैबलर ने स्पष्ट करते हुए बताया है कि सुशासन एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ पर उद्यमी तथा शीघ्र निर्णय लेने वाले शासन की उपस्थिति है और ऐसे शासन की संकल्पना के अंतर्गत कुछ प्रमुख विशेषताओं को अनिवार्य बताया गया है और वे हैं, नंबर एक, उत्प्रेरक सरकार, नंबर दो, समुदाय पर आधारित सरकार, नंबर तीन, प्रतिस्पर्धी सरकार, नंबर चार, सेवा प्रायोजित सरकार, नंबर पाँच, परिमाणोन्मुखी सरकार, नंबर छः, ग्राहोन्मुखी सरकार, नंबर सात, उद्यमी सरकार, नंबर आठ, पूर्वानुमान लगाने वाली सरकार, नौ, विकेंद्रित सरकार, दसवां, बाजारोन्मुखी सरकार, ग्यारहवां, लक्ष्य प्राप्ति की ओर निरंतर उन्मुख रहने वाली सरकार।
अब इन सभी जो प्रमुख लक्षणों को आपने देखा, इसमें बाकी सब तो बहुत ही सरल हैं और इसमें कोई बहुत दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इसमें जो पूर्वानुमान लगाने वाली सरकार है, यह जो लक्षण है, इस पर विचार करना चाहिए। अर्थात एक ऐसी सरकार जो कि अपनी जनता की आवश्यकताओं के बारे में निरंतर सचेत है, उसे ये पता है कि अगले पाँच वर्षों में, दस वर्षों में या बीस वर्षों में क्या जनता के द्वारा मांग होगी और उस पर वह पहले से तैयार रहती है। अर्थात सरकार जनता के हितों को पूरा करे, साथ ही साथ वह जनता को दिशा भी दे, क्योंकि सामान्य रूप से हर हर व्यक्ति इतना सचेत या इतना जागरूक नहीं होता है और ज़्यादातर लोग अपने जीवन में, अपने रोज़मर्रा की आवश्यकताओं में इतने मशगूल रहते हैं, इतने बिज़ी रहते हैं कि वो कुछ नया सोच नहीं पाते हैं जो कि उनके लिए अच्छा हो सकता है। तो यहाँ पर सरकार का उद्देश्य यह होता है कि वह जनता के लिए क्या हितकारी है, क्या अच्छा होगा, ऐसी वह व्यवस्था करे और इसके लिए जनता को तदनुसार शिक्षित करे। तो इस तरह से यह इस प्रस्तावना के साथ शायद अब आपको ये स्पष्ट हो गया होगा कि सुशासन एक ऐसा शासन है जो जनहित में कार्य करता है, जो कि जनता की सभी आवश्यकताओं को पूरा करने का प्रयास करता है और साथ ही साथ वह एक निश्चित प्रभावशाली तरीके से, अर्थात कार्यों को वास्तविक रूप में संपादित करने से जुड़ा हुआ है। अर्थात केवल कार्य कार्य करने का मतलब केवल ये नहीं कि भाषण दिया और अच्छे अच्छे वादे किए लेकिन उनको पूरा नहीं किया, ये तो पहले बहुत हुआ है, लेकिन ये नहीं होना चाहिए। ये शासन की कार्य प्रणाली का सूचक है कि वह जितना वादा करती है उसको वास्तव में क्या पूरा निभा पाती है कि नहीं, यही उसका मानक है। इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने सुशासन को एक आवश्यक शर्त माना है राज्यों को अनुदान देने के संबंध में। अर्थात राज्यों को अनुदान देने के लिए आवश्यक है कि वहाँ पर सुशासन है अथवा नहीं है, अर्थात सुशासन के मानक के अंतर्गत वह सरकार खरी उतरती है अथवा नहीं, यह देखना यह अत्यंत आवश्यक है। तो संक्षेप में सुशासन या अच्छे शासन में जो मुख्य तत्व निहित हैं वो हैं द्रुत क्रियाशीलता, जवाबदेही, संवेदनशीलता, पारदर्शिता, भागीदारी, खुलापन, विधि सम्मत, न्यायप्रिय शासन। आप परिचित होंगे, अभी कुछ वर्षों तक पहले पहले तक जो लोक कल्याणकारी राज्य की संकल्पना रखी जाती थी, लगभग उसी अर्थ में यह सुशासन देखा जा सकता है कि किस तरह से शासन जनता के लिए अच्छे से अच्छा कार्य करे और उनकी सभी आवश्यकताओं को समयबद्ध तरीके से वास्तविक यानी यथार्थ रूप में पूरा करे। तो अब इस धारणा के साथ, इस अवधारणा की, इस संकल्पना के साथ हम लोग अगर कुछ सुशासन की परिभाषाओं पर विचार कर लें तो अच्छा होगा, जिससे कि यह संकल्पना आपके सामने और अच्छी स्पष्ट हो जाएगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कंसाइज ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने बड़ी अच्छी परिभाषा दी है कि सुशासन या अच्छे शासन का आशय शासकीय कार्य संपादित करने के बेहतर तरीकों तथा इसी रूप में राज्य, प्रांत या स्थानीय सरकार से जुड़े पदों एवं उनके कार्यों से संबंधित है। साथ ही अच्छे प्रशासन का अर्थ एक सार्वजनिक संगठन द्वारा स्वयं को जनहित में चलाने से तथा उन संरचनाओं और प्रक्रियाओं से भी है जिसके माध्यम से प्रशासन अपना निर्धारित लक्ष्य प्राप्त करता है। बड़ा सीधा सा आशय है कि शासकीय कार्य को कैसे अच्छे ढंग से चला किया जाए और इस इस प्रक्रिया में केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार, स्थानीय सरकार यह सभी इस प्रक्रिया के अनुसार काम करें जिससे कि जनता के हितों के लिए जो निर्धारित लक्ष्य हैं उनको अवश्यमेव पूरा किया जाए। एक दूसरे विद्वान एंड्रिया लेफ्टविच ने बड़ा संक्षेप में बताया, लेकिन अच्छा बताया कि सुशासन यानी कि अच्छा प्रशासन है नंबर एक, खुली बाजार अर्थव्यवस्था के अनुकूल प्रतिस्पर्धात्मक अर्थव्यवस्था। क्योंकि आज हमारा विश्व में आर्थिक कारण जो हैं वो बड़े महत्वपूर्ण हैं, तो इसलिए अर्थव्यवस्था का खुला और प्रतिस्पर्धात्मक होना अत्यंत आवश्यक है, जिसमें कि सभी सभी के हित की रक्षा हो सकेगी। दूसरा, लोकतंत्रीकरण या प्रजातंत्रीकरण, प्रजातंत्र का युग है और जितना ज़्यादा प्रजातंत्र का विकास होगा जनता के अधिकारों की रक्षा के लिए उतना ही अच्छा होगा। और तीसरा है मानवाधिकारों की स्थिति में लगातार होने वाला सुधार, अर्थात तृतीय विश्व के देशों में ही मानवाधिकारों की हनन की समस्या भी बहुत थी और आज भी है, इसलिए मानवाधिकारों की रक्षा के संदर्भ में उन्होंने लेफ्ट एंड्री लेफ्टविच साहब ने विशेष ध्यान दिया है और उसको उन्होंने महत्वपूर्ण लक्षण बतलाया है। एक अन्य विद्वान एसमे रॉय के अनुसार सुशासन प्रजातांत्रिक व्यवस्था में कुशल एवं प्रभावी प्रशासन से जुड़ा है। एक छोटी सी परिभाषा है, लेकिन बड़ा स्पष्ट है कि चूँकि सुशासन जो कि जनहित, जनता का हित करना जिसका उद्देश्य है, तो भाई जनता प्रजातंत्र में ही अपने हितों को सबसे अच्छा कर सकती है, क्योंकि प्रजातंत्र यानी जिसे हम कहते हैं जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए शासन, तो जनता जहाँ पर स्वयं शासक होगी तो ठीक है। अब आज राष्ट्र राज्य हैं, बड़े बड़े देश हैं, बड़े बड़े राष्ट्र हैं और वहाँ पर सभी सारी जनता शासन में भाग नहीं ले सकती है, इसीलिए आज का प्रजातंत्र प्रतिनिध्यात्मक प्रजातंत्र है। तो लेकिन शासन जनता की मर्जी के अनुसार ही होता है, क्योंकि जो प्रतिनिधि है वो जनता के द्वारा चुना हुआ है। तो प्रजातांत्रिक व्यवस्था से जुड़ा हुआ शासन प्रजातांत्रिक व्यवस्था में कुशल एवं प्रभावी प्रशासन से जुड़ा है। शासन के प्रभावशाली ढंग से क्रियान्वयन पर हीले और मार्क रॉबिन्सन ने भी बल दिया है। उनका भी यही बल है कि शासन का भली भांति संपन्न होना यानी भली भांति कार्य करना बहुत ज़रूरी है। शासन केवल वादे करे और उसको पूरा न कर पाए, ये शासन की कोई क्षमता नहीं है, न कोई ये उसकी उपलब्धि है। इसलिए उन्होंने अच्छे प्रशासन की परिभाषा नीति निर्धारण और नीतियों के वास्तविक अनुसरण करने के संगठनात्मक प्रभावीपन के रिश्ते के रूप में किया है। अर्थात उनके कहने का आशय ये है कि जिस तरह से नीतियाँ बनाई जाएं, उन नीतियों को किस प्रकार से भलीभांति क्रियान्वित किया जाए जिससे एक ऐसी व्यवस्था कायम हो जो कि अपने उद्देश्य को निर्धारित और अपने लक्ष्य के अनुरूप पूरा करे। तो ये एक प्रभावी जो कार्य प्रणाली है सुशासन में, इस अर्थ में रॉबिन्सन साहब ने बल दिया है। इसमें इस धारणा में यानी जो रॉबिन्सन साहब ने कहा, इसमें आर्थिक नीतियों के अनुसार काम करने तथा उसी के अनुरूप विकास, स्थिरता और लोक कल्याण के रूप में अगर हम समझें तो सुशासन का अर्थ उनका लोक कल्याण की स्थापना, जैसा मैंने भी आपके सामने रखा था, ये उनका परिभाषा का उद्देश्य है। अब इस धारणा में राष्ट्र राज्य की धारणा को जोड़ते हुए एक अन्य विद्वान हैं वी ए पाई पानिंदिकर, उन्होंने एक अच्छी परिभाषा संक्षेप में दी कि सुशासन की परिकल्पना उस राष्ट्र राज्य के संदर्भ में की जा सकती है जो लोगों को एक शांत, व्यवस्थित, संपन्न, उचित और भागीदारीपूर्ण जीवन प्रदान करने में सहायक होती है। अर्थात इस प्रकार के ये उसके सारे गुण हैं जिसके आधार पर सुशासन को उन्होंने परिभाषित किया है। एक दूसरे विद्वान हैं मिनोचा। मिनोचा साहब कहते हैं कि सुशासन में राजनीतिक उत्तरदायित्व, स्वतंत्रता की उपलब्धि, कानून पालक नौकरशाही, उत्तरदायित्व, सूचना में पारदर्शिता आदि तत्व विद्यमान रहते हैं जो प्रभावी एवं कुशल तथा समाज और सरकार में सहयोग के लिए अति आवश्यक होते हैं। बड़ी सीधी सी बात है कि उसमें जो जन शासन की ज़िम्मेदारी है और जो उनकी अकाउंटेबिलिटी है वो होनी चाहिए। जो ब्यूरोक्रेसी है वो अकाउंटेबल होनी चाहिए और वो कानून के अनुसार चले। सूचना यानी ट्रांसपेरेंसी अर्थात पारदर्शिता होना चाहिए, जिससे कि एक प्रभावशाली और कुशल प्रशासन की स्थापना हो सके। एक अन्य विद्वान हैं बी के डे, उनका कहना है कि सुशासन का अर्थ राज्य में लोगों के कार्यों को नियमानुसार वैधानिक सत्ता द्वारा संचालित करना है। पुनः जनता की लोकतंत्र में आस्था होने के कारण सुशासन को जनता की सरकार, जनता द्वारा और जनता के लिए कल्याण, सद या हित के लिए कार्य करने वाली सरकार माना जाता है। तो ये परिभाषाएँ हैं जो कि सुशासन की अवधारणा को स्पष्ट करती हैं। कुछ एक और एमरसन साहब का कहना है, एमरसन, कि सुशासन प्रजातांत्रिक ढांचे में समर्थ एवं प्रभावशाली प्रशासन से जुड़ा है। अर्थात सुशासन की स्थापना एक प्रजातांत्रिक प्रणाली में ही संभव है, या किसी तानाशाही में या किसी अन्य किस्म की राजनीतिक व्यवस्था में सुशासन की कल्पना करना व्यर्थ है। एक दूसरे विद्वान हैं रेने डेकोल्ट्स, उनका कहना है, बड़ी अच्छी परिभाषा दी उन्होंने छोटी सी, कि सुशासित राज्य वह है जिसमें नियम भले ही कम हो लेकिन उन पर अमल, उनको लागू कठोरता से किया जाता है। अर्थात राज्य के नियम भले ही कम हो, कानून भले ही कम हो, लेकिन उनको इतने अच्छे ढंग से, इतने कठोरता से लागू किया जाता है कि उसका लाभ प्रत्येक व्यक्ति को भली भांति मिल सकता है। तो ये इसका उद्देश्य है। तो अगर हम इन सारी परिभाषाओं को देखें तो बड़ा सीधा निष्कर्ष निकलता है कि सुशासन कभी लक्ष्य के रूप में दिखलाई पड़ता है कि सुशासन की स्थापना लक्ष्य है, या कभी साधन मीन्स के रूप में भी दिखलाई पड़ता है। और अधिकतर ज़्यादातर सभी परिभाषाओं में यह लोकतांत्रिक उद्देश्य की प्राप्ति के रूप में दिखलाई पड़ता है। अर्थात या तो लक्ष्य की प्राप्ति के रूप में, या तो साधन के रूप में, या तो लोकतांत्रिक उद्देश्यों की प्राप्ति के रूप में। अर्थात इन सभी रूपों में हम सुशासन को समझें तो इस तरह से अगर हम निष्कर्ष के रूप में कहें तो उचित होगा कि सुशासन का उद्देश्य समावेशी विकास को अपनाना है, अर्थात संपूर्ण समाज के हित को ध्यान में रखते हुए और आ, सभी के हित की रक्षा करते हुए आगे बढ़ना। जैसा मोदी जी, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी कहते ही हैं, सबका साथ सबका विकास, वह सुशासन का ही उसका एक लक्ष्य है। इस अर्थ में वो इस बात को बार बार दोहराते हैं। तो उसी अर्थ में अपने सभी नागरिकों की बुनियादी सुविधाएँ उपलब्ध कराना, ये इसका मुख्य लक्ष्य है। इसमें समाज के दलित, पिछड़े, विपन्न एवं वंचित वर्ग को सशक्त बनाना तथा उन्हें राष्ट्र की मुख्यधारा में शामिल करते हुए समाज कल्याण की योजनाएँ संचालित करने के साथ साथ एक समतामूलक समाज, एक इगैलिटेरियन सोसाइटी की स्थापना करना सुशासन का लक्ष्य है। तो अगर इस रूप में हम देखें तो ये संकल्पना हमारे देश में आदिकाल से थी। अर्थात रामचरितमानस में जिस राम राज्य की की संकल्पना प्रस्तुत की गई है कि भाई एक ऐसा जिसमें कि किसी को कोई कष्ट नहीं है, किसी को कोई दुख नहीं है, किसी को किसी प्रकार का कोई तकलीफ़ नहीं है, अर्थात सभी सुखी हैं और सभी अपने अपने कार्यों को भली भांति कर रहे हैं, तो सुशासन की यह अवधारणा हमारे देश में आदिकाल से रही है। इसी रूप में हमारे जो एक प्रमुख विद्वान और जिनके नाम से आप परिचित हैं, कौटिल्य, उन्होंने बड़ा अच्छा बताया कि यद्यपि उस समय राजतंत्र था, लेकिन राजतंत्र का ये आशय नहीं था कि राजा की इच्छा सर्वोपरि हो। राजतंत्र यद्यपि यद्यपि राजा शासक है, लेकिन राजा वह व्यक्ति है जो कि जनता यानी जो कि प्रजा को अपने परिवार जैसा समझता है और उनका पालन पोषण उसी प्रकार से करता है, उनके हितों की चिंता उसी प्रकार से करता है जिस प्रकार से कोई पिता अपने संतान की सारी आवश्यकताओं को पूरा करता है और उन्हें हर प्रकार से सुखी रह, रखता है। जैसा उन्होंने लिखा है अर्थशास्त्र में बड़ा सुंदर कि प्रजा सुखे सुखम राज्ञः प्रजानाम च हिते हितम नात्म प्रियम हितम राज्ञः प्रजानाम तु प्रियम हितम। अर्थात प्रजा के सुख में ही राजा का भी सुख है। राजा का सुख प्रजा के सुख से ऊपर नहीं है, प्रजा के सुख में ही राजा का सुख है और प्रजा का हित ही राजा का भी हित है। और जो राजा को प्रिय हो वो राजा का हित नहीं है, बल्कि जो प्रजा का जो प्रिय हो वही राजा का भी प्रिय होना चाहिए। इस अर्थ में राजा की निजी इच्छा या राजा की अपनी निजी आवश्यकता ये महत्वपूर्ण नहीं थी। इसके लिए राजधर्म की एक संहिता, आचरण संहिता भी थी, जिसे जो कि राजा को हमेशा जनता के प्रजापालक के रूप में, जनता के पिता के रूप में रखती थी। और ऐसा अनेक जातक कथाओं में, महाभारत के शांति पर्व में, अनुष्ठान पर्व में, शुक्राचार्य के नीतिसार में, पाणिनि के अष्टाध्यायी में, ऐतरेय ब्राह्मण, मनुस्मृति, वाल्मीकि रामायण और कौटिल्य का अर्थशास्त्र, जिसका मैंने अभी आपके सामने चर्चा की। इसी भावना से प्रभावित होकर चूँकि हमारी ये ऐतिहासिक सांस्कृतिक विरासत है, तो स्वतंत्रता की, स्वतंत्र भारत में भी, यानी स्वतंत्रता के बाद जब भारत के संविधान की प्रस्तावना लिखी गई तो वहाँ पर भी सुशासन की स्थापना जो प्रियम्बल है, जो प्रस्तावना है, वास्तव में वह सुशासन की स्थापना के लिए ही एक मार्गदर्शक सिद्धांत है और इसमें सुशासन के ही सारे तत्व स्थापित हैं कि कैसे नागरिकों का सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक उत्थान हो, यह सब वहाँ पर आप देख सकते हैं कि भली भांति लिखा हुआ है, मेंशन्ड है। गांधी जी के विचारों में भी हम देखें तो राम राज्य गांधी जी का जो है वह भी सुशासन की स्थापना का ही एक रूप है।
और इस तरह से सुशासन की दिशा में अब वर्तमान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारा देश आगे बढ़ रहा है। तो इसी के साथ साथ अब सुशासन के कुछ निर्धारक तत्वों पर विचार करना आवश्यक होगा और इस पर कुछ प्रमुख संस्थाएँ, जो वैश्विक प्रमुख संस्थाएँ हैं, उन्होंने इनको स्पष्ट किया है। तो इन पर अगर एक बार हम सम्यक चर्चा कर लेंगे तो यह अवधारणा शायद और अच्छे ढंग से स्पष्ट हो जाएगी आपके सामने। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एशिया एवं पैसिफिक के लिए सामाजिक आर्थिक परिषद एस्कैप, इसमें सुशासन के किन तत्वों पर चर्चा की गई है, उन पर मैं क्रम से आता हूँ। तो वे तत्व हैं, नंबर एक, सहभागी परक होना, यानी कि सहभागिता, सुशासन में सहभागिता अत्यंत आवश्यक है। दूसरा, आम सहमति पर आधारित होना, यानी कि शासन शासन के लक्ष्य वो है कॉन्सेंसस, यानी कि जनसहमति पर आधारित होना जरूरी है। तीसरा, उत्तरदायित्वपूर्ण शासन, यानी कि अकाउंटेबिलिटी, ये बहुत ज़रूरी है, उत्तरदायित्वपूर्णता। चौथा, पारदर्शिता, अर्थात खुलापन होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। पांचवा, अनुक्रियात्मक और रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। छठवां, प्रभावशाली एवं कार्यकुशलता, यानी शासन कार्यकुशल हो, प्रभावशाली ढंग से कार्य करे। सातवां, समतामूलक होना चाहिए, यानी समानता पर आधारित होना चाहिए। आठवां, विधि का शासन, अर्थात रूल ऑफ लॉ, अर्थात शासन बिना विधि के अगर होगा तो वह अनियंत्रित हो जाएगा। जैसा कि आपने ये अंग्रेजी का मुहावरा सुना होगा, power corrupts, absolute power corrupts absolutely, अर्थात शक्ति भ्रष्ट करती है और अगर शक्ति निरंकुश हो जाए तो फिर तो क्या पूछना है, क्या स्थिति होगी जनता की, ये आप कल्पना कर सकते हैं। तो ये एस्कैप के द्वारा आठ तत्वों की चर्चा की गई है। विश्व बैंक ने छह तत्वों का वर्णन किया है जो कि इसी तरह से मिलते जुलते हैं, उस पर हम आते हैं। पहला है उत्तरदायित्व, दूसरा है राजनीतिक स्थिरता, तीसरा प्रभावशीलता, चौथा नियामक यानी कि शासन नियमबद्ध होना चाहिए, अनियंत्रित नहीं होना चाहिए, पांचवा विधि का शासन और छठवां भ्रष्टाचार पर नियंत्रण। भ्रष्टाचार पर नियंत्रण पर इन्होंने विशेष बल दिया है क्योंकि भ्रष्टाचार की समस्या तृतीय विश्व के देशों में बहुत ज़्यादा है। इसका ये मतलब नहीं है कि पश्चिमी देशों में या विकसित देशों में भ्रष्टाचार नहीं है, लेकिन तृतीय विश्व के देशों में ये ज़्यादा इसलिए है कि वहाँ पर चूँकि जो सिविल सोसाइटी और जनता की जो संगठित आवाज़ है वह अभी भी एकजुटता वहाँ पर नहीं है। लोग छोटे-छोटे कारणों से आपस में, विशेषकर जैसा हम अपने देश में देखें तो जाति पाति, धर्म, संप्रदाय, भाषा, क्षेत्र, लिंग आधार पे हम लोग बटे हुए हैं। तो ऐसे बटे हुए समाज में जो शासक वर्ग है वह मनमानी करने में आसानी उसको होती है, क्योंकि जनता संगठित होकर उसके उस पर प्रभावशाली ढंग से अपना दबाव नहीं डाल पाती है और वो अनियंत्रित होकर जनता के धन को लूटते हैं और जनता के ऊपर अत्याचार भी करते हैं। एक तीसरी संस्था है यूएनडीपी अर्थात संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, और इन्होंने सुशासन के जो तत्व बतलाए हैं उन्होंने नौ तत्व बतलाए। पहला है सहभागिता, दूसरा है विधि का शासन, तीसरा पारदर्शिता, चौथा अनुक्रियाशीलता, पांचवा जनसहमति, छठवां न्याय संगतता, सातवां प्रभावशीलता, आठवां जवाबदेही, नौवां सामरिक दृष्टि। अर्थात ये लगभग जैसे आपने पहले देखे उसी रूप में तत्व यहाँ पर उपस्थित हैं। और इसी क्रम में एक चौथा मनीला, फिलीपींस की राजधानी मनीला से आप सुपरिचित हैं। मनीला अभिघोषणा 1999 में सुशासन के जो तत्व जिन पर चर्चा की गई है वे हैं नंबर एक सहभागिता, नंबर दो पारदर्शिता, तीसरा समता, चौथा सहनशीलता, पांचवा सेवान्मुखता, छठवां सतत विकास, विनियामक अभिशासन, सातवां विधि का शासन। तो समग्र रूप से अगर आप देखें तो ये सारे के सारे जो तत्व हैं एक ही जैसे हैं, कहीं पर एक दो तत्व अतिरिक्त आपको दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन समेकित रूप में सबका आशय एक ही है। ये ठीक है कि कहीं कहीं शब्दों में उनको और बढ़ाया गया है। तो इन सब इस अर्थ में यानी कि सुशासन की शाब्दिक व्याख्या, इसके साथ परिभाषा, इसके साथ इन तत्वों के आधार पर अगर हम संपूर्ण विश्लेषण करें तो हम समझ सकते हैं कि सुशासन यानी यानी कि शासन में अच्छाई एक ऐसी आवश्यकता है, एक ऐसी धारणा है जो कि नितांत आवश्यक है, विशेषकर तृतीय विश्व के देशों में जिनकी की बहुत ज़्यादा संख्या भी है, साथ ही साथ विकासशील देशों में भी, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि विकास का एक अंतिम कोई चरण होता है और उसके बाद विकास नहीं होता, इसलिए उत्तरोत्तर विकास यह सभी की आवश्यकता है और एक प्रकृतिजन्य आवश्यकता है। तो यानी कि सुशासन उस आवश्यकता को पूरा करना अपना लक्ष्य समझता है, जिसके द्वारा सभी के हित की एक प्रभावशाली ढंग से, समयबद्ध तरीके से रक्षा हो और कोई भी किसी भी प्रकार से वंचित न रहे, उसके पास अवसर की कमी न रहे, किसी प्रकार के लाभ की कमी वह न महसूस करे, अर्थात वह भी शासन में अपनी, अपने महत्व को समझे। तो इस तरह से जो मनुष्य के अधिकार की प्राप्ति और इसी के साथ साथ जीवन की एक स्तरीय कल्पना, यानी कि डिग्निफाइड लाइफ, यह जो मानवाधिकार का लक्ष्य है, सुशासन इसको पूरा करने का प्रयास करता है। इस अर्थ में सुशासन जो पश्चिम की कुछ समस्याएँ हैं, जैसे कि लाल फीताशाही, प्रक्रिया संबंधी रूढ़िवादिता, संवेदनहीन होना, इन सब बुराइयों प्रहार करता है और उसका ये मानना है कि शासन त्वरित कार्य करे, प्रभावी ढंग से कार्य करे, समयबद्ध तरीके से कार्य करे और अपना लक्ष्य प्राप्त करे। लेकिन एक चिंता यह है कि यद्यपि तृतीय विश्व के देशों में सुशासन की अवधारणा विकसित तो हो रही है, लेकिन यह विकसित होते होते आज जैसा दिखाई पड़ रहा है कि ये पश्चिमी जगत की जो बेंथम की अवधारणा थी प्रजातंत्र के बारे में कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा हित, उसी रूप में यह रूपांतरित होती जा रही है। यह सुशासन के संदर्भ में एक चिंता का विषय है। अर्थात बहुमत का हित हो, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा हित हो और बाकी लोगों को छोड़ दिया जाए, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। जो अल्पमत हैं वो भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने कि बहुमत। इसलिए हमारे पश्चिमी के देशों की तुलना में हमारे यहाँ की जो सुशासन की अवधारणा है, जो कि बहुजन हिताय बहुजन सुखाय या सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के रूप में है, वह पश्चिम की अवधारणा अधिक से अधिक लोगों के अधिक से अधिक सुख की तुलना में कहीं ज़्यादा बेहतर है, कहीं ज़्यादा सुंदर है, कहीं ज़्यादा न्यायप्रिय, न्याययुक्त है। और वास्तव में सुशासन का जो संदर्भ है, वास्तविक संदर्भ, उसकी प्राप्ति भारतीय परंपरा की सुशासन की अवधारणा में शायद ज़्यादा अच्छे ढंग से प्राप्त हो सकती है। और इसीलिए मोदी जी का जो यह नारा है, सबका साथ सबका विकास, अर्थात कोई भी उसमें छूटना नहीं चाहिए। और जैसा कि आज हम देख रहे हैं, तो इस रूप में अगर इसे देखा जाए तो यह निश्चय ही एक प्रभावी संकल्पना है। और राज्यों के संचालन में, राज्यों के लक्ष्य प्राप्ति में इस धारणा से अगर शासक सभी स्तरों पर कार्य करते हैं तो जनहित की भली भांति रक्षा होगी और सुशासन का उद्देश्य है वह पूरा हो सकेगा। इन्हीं शब्दों के साथ आज मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।